नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस YouTube channel S N की pathshala पर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे story writing की, और ये story writing का वीडियो नंबर वन है, यानी कि इसके बाद और बहुत सारी वीडियोस आपको सेम टॉपिक पर मिलने वाली हैं। मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ और इस सीरीज़ को क्यों चालू किया हूँ, इसके पीछे रीज़न है कि इससे बनने वाले क्वेश्चन, खास करके अभी के बोर्ड एग्जाम्स में मैं देख रहा हूँ कि सभी में story writing का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट बना हुआ है। तो आज के क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे, साथ में इसमें हम सीखेंगे कि किस तरह से एक स्टोरी को लिखा जाता है, उसका फॉर्मेट क्या होता है, सब कुछ बातें यहाँ पर क्लियर हो जाएंगी। कौन से टेंस का प्रयोग किया जाता है वो भी आप यहाँ पर आसानी से देख पाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं स्टेप बाय स्टेप सब कुछ। तो पहले आपको समझना है कि इससे क्वेश्चन कितने मार्क्स के आते हैं। जो story writing, writing एक्टिविटीज़ और स्किल का जो टॉपिक है उसमें story writing पाँच नंबर और दस नंबर, यानी कि फाइव मार्क्स और टेन मार्क्स के क्वेश्चन के पैटर्न पर आता है। फाइव मार्क्स का जब क्वेश्चन आता है तो वो या तो CBSE में है या फिर छोटे क्लासेस में आएगा, और वहाँ पर आपको अंडर एटी वर्ड्स या वन हंड्रेड वर्ड्स के अंदर में ही आपको एक स्टोरी को लिखनी होगी। मोस्टली यानी कि मोस्ट ऑफ द टाइम ये एटी वर्ड्स तक ही आता है। दूसरी बात यह है कि जब ये टेन मार्क्स में आता है तो वहाँ पर आपको वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव वर्ड्स से प्लस लिखना होता है, और उस समय आपको मतलब समझना है CBSE में थोड़े बड़े यानी कि डेढ़ सौ वर्ड में भी लिखना पड़ सकता है, और अगर आप ट्वेल्थ क्लास में हैं तब भी इसका लिमिट बढ़ सकता है। लेकिन ज़रूरी नहीं कि आपको मतलब वो लिमिट को देखकर ही लिखना है। अगर वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव लिखा हुआ है एक्सीडिंग लिमिट लास्ट, तो आप तीस तक भी लिख सकते हैं, थर्टी फाइव तक भी कर सकते हैं अगर स्टोरी पूरी नहीं हुई हो तो। तो समझते हैं एक एक चीज़ को। पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं। ये वीडियो यानी कि लेक्चर नंबर वन है story writing का, इसके बारे में हम बात कर रहे हैं। और इसमें पहला क्वेश्चन है राइट अ स्टोरी, एक स्टोरी को लिखिए विद इन one hundred to one hundred twenty five words, एक सौ से एक सौ पच्चीस शब्दों में, यूजिंग द फॉलोइंग हिंट्स। अब ये हिंट्स दिए रहेंगे जिससे आपको आइडेंटिफाई करना होगा कि ये स्टोरी आखिर है कौन सी, क्योंकि इसके बाद एक नंबर इस आपको मिलेगा इसके टाइटल को लिखने में। तो टाइटल क्या होता है इसका, वो अगर आपने पता कर लिया तो आपको उसी में एक स्टोरी मिल जाएगा, मतलब एक नंबर। तो पहले अच्छे से पढ़ कर समझिए। Crow sitting on a tree, यानी कि कौवा जो है वो क्या है, बैठा हुआ है एक पेड़ पर। Piece of meat in its beak, इसके चोंच में यानी बेक में क्या है, एक मीट का टुकड़ा है, मांस का टुकड़ा है। Fox passing under the tree, वहाँ से उस पेड़ पर जिस पर कौवा बैठा हुआ है वहाँ से देखेंगे तो नीचे से एक Fox पास हो रही है, माने गुजर रही है। वांट्स द मीट, वो चाहती है मीट को। Ask the crow to sing, और वो क्या कहता है क्रो को गाने के लिए। Crow keeps meat under its feet and sing, और कौवा क्या करता है उस मीट को अपने पैर के नीचे दबा लेता है और सिंग यानी गाना चालू करता है। फुल्डेड यानी फुल्ड, फुल्ड माने मूर्ख बनती है या बनता है कौन, Fox, और लीव्स, और चला जाता है। यानी कि कहानी बस इन कुछ पॉइंट्स के थ्रू लिखनी है, यानी कि ये पॉइंट्स आपके स्टोरी में इंक्लूड होने ही चाहिए। लेकिन याद रखिए केवल इन पॉइंट्स को अगर हम सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट करके सोचें कि लिख दें, जैसा कि बहुत सारे स्टूडेंट मैंने देखा है कहते हैं, तो आपको नंबर नहीं मिलेगा, क्योंकि इससे हद से हद आप ट्वेंटी फाइव, थर्टी या फिर उससे एक्सीड करके फिफ्टी नंबर तक वर्ड मतलब जो है वर्ड लिमिट कर सकते हैं।
लेकिन आपको यहाँ पर 100 टू 125 वर्ड्स तक पहुँचना है। इसके लिए स्टोरी में थोड़ी बढ़ानी होगी, क्या वो समझेंगे आगे। तो पहले तो समझते हैं कि आप यहाँ जो देख पा रहे हैं कि इसका हेडिंग क्या होगा। तो एक बात तो क्लियर हो गई कि इस बार जो क्रो है वो मूर्ख नहीं बनता है। किससे? तो वो मूर्ख नहीं बनता है उस चालाक लोमड़ी से और धूर्त लोमड़ी से। क्यों नहीं बनता है, उसका पीछे रीज़न क्या है बताइए। कारण है कि उसने मीट को अपने पैरों के नीचे दबा लिया गाने से पहले। तो आंसर जो बनेगा दो तरह से इसका आप टाइटल लिख सकते हैं। तो पहला है द क्लेवर क्रो, ये, ये भी लिख सकते हैं, या फिर लिख सकते हैं the fox and the crow. Clear हो गया आई थिंक. दो तीन बातें आपको समझ के रखनी होंगी जिसे मैं बताता हूँ। पहला तो ये है कि जब कभी आप किसी टाइटल को लिखें तो वो पूरे स्टोरी के वर्ड्स से डिफरेंट दिखना चाहिए, यानी कि वो बोल्ड होना चाहिए। पहला बात याद रख लीजिए। दूसरा है कि जितने भी वर्ड्स आप टाइटल में यूज़ करने वाले हैं उनका स्टार्टिंग कैपिटल लेटर से होना चाहिए, एक्सेप्ट आर्टिकल्स एंड प्रेपोजिशंस। ठीक है, यानी कि आर्टिकल प्रेपोजिशन को छोड़ करके जो भी वर्ड आएंगे वो कैपिटल रहेंगे। फिर आपके मन में क्वेश्चन आया कि सर यहाँ पर आपने द के पहले टी बड़ा क्यों किया, क्योंकि वो भी तो एक आर्टिकल है। तो स्टार्टिंग जो होगा वो कोई भी हो वो कैपिटल होगा, याद रख लीजिए। आर्टिकल प्रेपोजिशन या कोई भी वर्ड हो वो बड़ा होगा। और अंडर में जब, जब देख रहे हैं, बीच में जब देख रहे हैं मिडिल पार्ट में, जैसे एंड और द है वो छोटे लिखे गए हैं। ये बात आपको ध्यान रखनी है। तीसरी बात जो है, अंडरलाइन करना है आपको उस टाइटल को जिससे कि वो डिफरेंट दिखे और स्टोरी जो है वहीं पर बहुत हद तक क्लियर हो जाए, क्योंकि इससे आपको नंबर मिलने वाला है और आपका एक मार्क्स यहीं से आएगा। अब स्टोरी में और आगे बढ़ेंगे, देखने की कोशिश करेंगे और कुछ। जैसे कि पहला क्या बात देखिए, वंस अपॉन अ टाइम, ये हमने जोड़ा है। आपको भी ऐसे ही स्टार्ट करनी होती है स्टोरी को, या फिर आप वंस कह के स्टार्ट कर सकते हैं या फिर once upon a time. Once upon a time, एक समय की बात है, देयर वाज अ क्रो, एक कौवा था, which was sitting near a meat shop for food, जो बैठा हुआ था। विच वॉज सिटिंग, एक समय की बात है, क्या था, एक कौवा था, क्रो, विच वॉज सिटिंग, जो बैठा हुआ था, नियर अ मीट शॉप, माने कि मांस के दुकान के नज़दीक। अब क्रो क्यों मांस के दुकान के नज़दीक बैठा था, ये आप बताइए। सिंपल सा बात है, फॉर फूड, खाने के लिए, उसे भूख लगी थी। तभी अचानक से क्या होता है, suddenly it found a piece of meat, अचानक से उसे एक मीट जो था वो गिरा और उसने उसे देख लिया और उसने उसे उठाया। ठीक है, तो उसे मिल गया वो मीट का एक टुकड़ा। इट टूक, टूक मतलब ले लिया, that piece of meat and fled to the jungle, piece of meat को लिया और जंगल की तरफ उड़ गया। फ्लाई का सेकेंड फॉर्म।
यहाँ एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप अगर पास्ट टेंसेस को नहीं समझे हैं, जैसे वॉज वर का यूज़ जिसको आप वेयर कहते हैं, साथ में सब्जेक्ट के जस्ट बाद वर्ब टू का यूज़, जैसे कि इट टुक, टेक क्यों नहीं हुआ सर, क्योंकि ये कहानी पहले घट चुकी है और story writing में हम वर्ब टू का यूज़ करते हैं, बिल्कुल करते हैं, लेकिन सिंपल पास्ट टेंस का भी यूज़ किया जाता है, इंट्रोडक्टरी देयर का भी यूज़ किया जाता है पास्ट फॉर्म में। तो इस तरह से कई चीज़ें हैं, इसको मैं आगे क्लियर करूंगा अलग से वीडियो बना करके। story writing आखिर लिखने से पहले आपको टेंसेज को समझना आवश्यक है, तो आप टेंस को ज़रूर पढ़ लें अपने से अगर पढ़ पाए तो, या फिर जहाँ भी आप ट्यूशन कर रहे होंगे वहाँ पर आप सर को कह सकते हैं कि सर हमें टेंसेज अच्छे से पढ़ाइए, क्योंकि वो हमें हेल्प करते हैं किसी भी सेंटेंस को लिखने में। अब आगे बढ़ते हैं। तो क्या बोले थे कहानी में कि एक कौवा था जो एक मीट के दुकान के नज़दीक बैठा हुआ था कुछ खाने के लिए। उसे तुरंत या अचानक से एक मीट का टुकड़ा मिला जिसे उसने उठाया एंड जंगल की तरफ उड़ गया। अब कौवा के बारे में ये जो बात बोली गई ये हमने खुद से लिखी है। क्यों लिखी है? क्योंकि हम जानते हैं कि वर्ड लिमिट जो है वो 100 टू 125 वर्ड्स तक जाना है। अब आगे देखिए, यहाँ से आपके जो हिंट्स दिए हुए थे वो पार्ट, यानी कि हिंट्स से पहले आप क्या कर सकते हैं, खुद से अगर इन्फॉर्मेशन आपको पता है तो आप उसमें इंक्लूड कर सकते हैं। The crow was sitting on a tree. अब कौवा क्या है, जो क्रो है कौवा, वो एक पेड़ पर बैठा हुआ है। By holding the piece of meat in its beak, by holding माने पकड़े हुए, द पीस ऑफ मीट यानी मीट का टुकड़ा, इन इट्स बेक, बेक का मतलब जो उसका बेक है वो बेक का मतलब हो गया चोंच में। It was crowing, sorry it was going to eat, और वो क्या करने वाला है, इसको खाने वाला है, किसको, मीट को। तभी क्या होता है, a hungry fox was passing by, एक भूखी, भूखी मतलब भूखी लोमड़ी, भूख लगी हुई है लोमड़ी को, और वो क्या कर रही है, पासिंग बाई, वहां से गुजर रही है, एक्चुअली गुजर रही थी। The fox was notices, fox ने क्या किया, ध्यान दी, या Fox नोटिस्ड कर सकते हैं यहाँ पर वर्ब टू ला करके। The fox notice the meat and wish to eat that. Fox ने क्या किया, देखा किसे, मीट को, मांस के टुकड़े को, कौवे को पकड़े हुए, और उसने क्या चाहा कि वो उसे खाए या उसे ले ले। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, ध्यान से देखते रहिएगा एक एक बात को, आपको हर एक चीज़ समझ में आ जाएगी और हर एक वर्ड का भी मीनिंग बता दूंगा जिससे कि आप इसे अच्छे से लर्न कर पाए। The fox was very clever and he knew that the crow could be fooled. अब जो चूंकि हम जानते हैं कि Fox क्या होती है, कनिंग, धूर्त टाइप की, थोड़ा क्लेवर ज़्यादा है, तो उसे क्या लगा, चालाक है तो क्लेवर माने चालाक हो गया। ही न्यू दैट, उसे ये पता था कि क्रो को वो क्या कर सकती है, फूल्ड, यानी कि मूर्ख बना सकती है। तभी उसने खुद से क्या कहा, he said to the crow, उसने कौवे से कहा, how beautifully you sing O crow. He said to the crow, how beautifully you sing O crow.
कौवा भाई तुम कितना सुंदर गाते हो। थोड़ा ध्यान दोगे, हाउ ब्यूटीफुली का मतलब बहुत सुंदर से, बहुत मीठा, मूर्ख बनाने के लिए कह रही है। और यहाँ पर ओ क्रो जो लिखा गया है वो एड्रेस करने के लिए लगाया गया है। Hearing the voice of the fox, fox की आवाज़ को सुनते ही, hearing the voice of the fox, जैसे ही उसने आवाज़ सुना Fox का, कौन? कौवा। The crow looked under the tree, तब उसने नीचे, पेड़ के नीचे देखा। The fox said again, fox ने क्या किया? The fox said again, फिर से उसने कहा, प्लीज, कृपया करके, let me listen to your beautiful voice, मुझे अपना गाना सुनाओ। अपना आवाज़ सुनने दो का मतलब यहाँ हो गया कि let me listen, मुझे सुनने दो या फिर सुनाओ, your beautiful voice, अपना सुंदर सा आवाज़, टू प्लीज़ माई ईयर्स, ताकि मेरे कानों को क्या हो, प्लीज़ हो। वो कान प्लीज़ होने का मतलब होता है उनको सुकून मिले, खुश होना होता है ऐसे। And he asked the crow to sing once for him, और उसने क्या कहा कि कौवा भाई एक बार फिर से मेरे लिए गा दो। क्रो को बोला क्या, वंस फॉर हिम, एक बार। आस्क मैंने पूछा कि क्या एक बार मेरे लिए गाओगे या फिर एक बार मेरे लिए गाओ। And he asked the crow, उसने क्रो से पूछा, टू सिंग, गाने के लिए, वंस फॉर हिम, फिर से। क्लियर? आगे की बातों को समझेंगे, काफ़ी इंटरेस्टिंग है, आपको देख ही रहा होगा। तो अगला जो टॉपिक है उसमें क्या लिखा हुआ देखिएगा। हालांकि स्टोरी ख़त्म होने वाली है, बट do not worry, हम लोग आगे बहुत कुछ समझने वाले हैं। कुछ नीचे और बातें बताऊंगा जो इंपॉर्टेंट है, तो सुन लीजिएगा केवल अगर आपका मन हो तो। The next thing that happened, अगला जो चीज़ हुआ या फिर जो घटना घटी, हैपेंड का मतलब घटना का घटना यानी कि होना। The fox was stunned by it, fox इसे देखकर क्या हो गई, चौंक गई, आश्चर्यचकित हो गई। स्टन्ड का मतलब आश्चर्यचकित होना, चौंक जाना। द क्या किया तब कौवे ने कुछ ऐसा किया होगा जिसको देख करके उसने किया, तो क्या the crow kept the piece, कौवे ने रख लिया पीस ऑफ मीट यानी कि मांस के टुकड़े को अंडर इट्स फीट, मतलब उसने डायरेक्ट गाना चालू नहीं किया कि वो गिर जाए। एक ऐसा स्टोरी भी है जिसमें कौवा गाने लगता है, फ्लैटर्ड क्रो कहते हैं उसे, बहुत ज़्यादा दूसरे की बातों में आ जाने वाला को और प्रशंसा सुनकर बहुत खुश हो जाने वाला को। तो इतना खुश हो जाता है कि वो उसमें क्या करता है, मीट को गिरा देता है, ड्रॉप कर देता है और लोमड़ी उसे खाकर चली जाती है। लेकिन ये स्टोरी काउंटर पार्ट है उसका। क्या कहता है कि अंडर इट्स फीट, कौवे ने मीट को अपने फीट के अंडर यानी कि पैरों के नीचे दबा लिया, एंड स्टार्टेड क्रोइंग, और उसने गाना चालू कर दिया।
क्रोइंग का मतलब यहाँ पर है चिल्लाना, काँव काँव की आवाज़ जो कहते हैं हम लोग। The fox was fooled indeed. अब क्या हुआ? And hearing the harsh voice, अब क्या हुआ कि फोक्स जो सोच के आई थी कि मैं, मैं कौवे को मूर्ख बनाऊंगी, ये अब सोच के आया था कि मैं कौवे को मूर्ख बनाऊंगा, वो खुद ही अब क्या हो गया, मूर्ख बन गया। इंडीड का मतलब क्या, खुद बन जाना, फूल्ड इंडीड माने खुद ही मूर्ख बन जाना। हियरिंग द हार्श वॉइस, और सुनकर उस कर्कश या हार्श आवाज़ को, ऑफ the crow, कौवे का, ही रैन अवे, वो दौड़ के यहाँ से भाग गया। यहाँ तक पूरी बात क्लियर हो गई होगी आई थिंक, मुझे लगता है। अब हम लोग आगे थोड़ा सा देखेंगे मोरल क्या है। मैं फिर भी मोरल लिख दे रहा हूँ, कहीं पर क्वेश्चन आस्क किया जा सकता है कि मोरल क्या है स्टोरी का, बट कभी-कभी नहीं भी पूछा जाता, तो पूछा जाए तो आपको देना पड़ सकता है। तो मैं हर वीडियोस में ट्राई करूँगा कि मोरल दे दूँ। मोरल क्या होगा? Don't think anyone as a fool. इससे हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें किसी को भी मूर्ख नहीं समझना चाहिए। जैसे आज कौवे ने लोमड़ी को ही मूर्ख बना दिया जो गई थी किसी और को मूर्ख बनाने, यानी कि शिकारी खुद शिकार बन गया। क्लियर हो गया होगा, पूरी बात समझ में आ गई होगी। तो बहुत अच्छी की बात है। वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर दिया करो, जिससे कि मुझे समझ में आए कि हाँ आपको पसंद में आ, आ रही है। नहीं पसंद आए तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, उसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि मुझे हेल्प मिलेगा खुद को चेंज करने के बारे में कि मैं क्या गलती कर रहा हूँ उसको ठीक करूँ। और कृपया करके अगर आप डिसलाइक करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, बट कमेंट में ज़रूर लिखें कि किस वजह से आपने डिसलाइक किया है, उस वजह को मैं सुधार लूँ शायद और आगे मैं आपके और काम आऊँ। तो आपने देखा किस तरह से मैंने इस स्टोरी को डिज़ाइन किया है। मैंने कोशिश की है कि जितने भी वर्ड्स को मैं यूज़ करूँ वो काफ़ी ईजी लैंग्वेज में हो, आसान भाषा में हो, ताकि आप इसे आसानी से समझ पाएँ। तो बातें इसी तरह से क्वेश्चन आपका एग्जाम में पूछा जाएगा, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। पहला तो है कि story writing आपको दिख रही है, ये टॉपिक है, हिंट्स ऐसे मिलेंगे। अगर आप बंगाल बोर्ड से बिलोंग करते हैं तो समझ लीजिए आपके लिए नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व क्या सिक्स सेवन एट से लेकर ट्वेल्व तक के टॉपिक में के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। आप पिछला जो साल का एग्ज़ाम हुआ है, टेन का, नाइन्थ का, इलेवेंथ का, किसी का भी मांग करके देख लीजिएगा, आपको मिल जाएगा ये टॉपिक story writing का। टाइटल देना समझ गए, पूरी कहानी को समझ गए, बहुत ईजी ईजी वे में, वर्ड लिमिट्स भी सही था। अब आप इसको कम भी कर सकते हैं क्योंकि थोड़ा ज़्यादा वर्ड लिया गया है यहाँ पर, ऊपर में एक्स्ट्रा देखे थे आप लगाया गया था। अब कुछ बातें आपको प्रिपेयर करनी है जो मैं बताने ही वाला था कि आपको अगर पढ़ना है, story writing को सीखना है, तो आपको कुछ बातों को याद रखना होगा। पहला टॉपिक यह है कि आपको मेंशन करना होगा या लर्न करना होगा इंट्रोडक्टरी देयर। मैं वीडियो के अंत में जरूर बताया करूंगा आपसे कि आपको क्या-क्या पढ़ लेना चाहिए ताकि आपको ये अच्छे से समझ में आए। पहला है इंट्रोडक्टरी देयर। ये क्या होता है, तो ग्रामर के सेक्शन में या ग्रामर के बुक को आप खोलिएगा तो आपको वहाँ मिल जाएगा इंट्रोडक्टरी देयर। इसका प्रयोग भी करते हैं और पा-, story writing में पास्ट वाले का बहुत ज़्यादा उपयोग होता है।
दूसरा जो बात है वो है कि सब्जेक्ट के बाद वर्ब टू का प्रयोग यहाँ पर ज़्यादातर मिलता है, लेकिन इसका मतलब नहीं है कि केवल वर्ब टू से स्टोरी कंप्लीट होगी। तो आपको इसका मतलब वर्ब फॉर्म्स आने चाहिए, ये क्लियर कर लीजिए। तीसरा जो है, आपको पास्ट के सारे टेंसेज अच्छे से क्लियर होना चाहिए, पास्ट के टेंसेज, ठीक है, पास्ट के जितने भी टेंसेज हैं वो सब क्लियर होना चाहिए ताकि आपको ये अच्छे से और समझ में आ सके। आई थिंक अब आपको ये बातें पूरी समझ में आ गई होगी। तो मिलेंगे ऐसे ही एक इन्फॉर्मेटिव वे में। देखिए, मैं चाहता तो इसको और बड़ा कर सकता था वीडियो को, या फिर छोटा कर देता वॉच ज़्यादा होने के लिए, लेकिन मैंने वीडियो को ऐसा बनाया है कि आपको एटलीस्ट समझ में सब कुछ आ जाए। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि और वीडियोज़ आपको मिल सके। मिलेंगे अगली वीडियो में, टिल देन टेक केयर, अपना ख्याल रखें, जय हिंद।